हेलो फ्रेंड्स तो आज हम पढ़ते हैं history Bharat and the world का चैप्टर थ्री क्लास टेंथ जिसका नाम है major philosophies of the world. तो इसी पीछे वाले वीडियो में हमने जैनिज्म के बारे में पढ़ा है, वैदिक फिलोसफी के बारे में पढ़ा है, धर्म के बारे में बताया, पढ़ा है और उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ा है। और आज इस वीडियो में हम बुद्धिज्म के बारे में पढ़ेंगे। हमारी जो इंडिया है, इंडिया की जो भूमि है, सोइल है, उनके ऊपर बहुत सारे बड़े बड़े ग्रेट व्यक्तियों का जन्म हुआ है और उनमें से एक ग्रेट फिगर है गौतम बुद्ध, जिसका जन्म सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में हुआ था और उनको बुद्धिस्ट फिलोसफी का फाउंडर माना जाता है, फाउंडर माना जाता है। अब देखो, फर्स्ट हमारा है महात्मा बुद्ध। महात्मा बुद्ध का जन्म लुम्बिनी नेपाल में कपिलवस्तु के आसपास वाले रीजन में पाँच में बीसी में हुआ। और उस टाइम पर जो लुम्बिनी थी वो सक्या रिपब्लिक की कैपिटल थी। इसके जो फादर थे उनका नाम शुद्धोधन था, जो कि सक्या ग्रुप के हेड थे, और मदर का नाम था इसका महादेवी और चाइल्डहुड नेम था सिद्धार्थ। और कुछ ऐसे क्या हुआ, उनतीस साल की उम्र में इन्होंने एक ओल्ड मैन को देखा, एक सिक पर्सन को देखा, एक मरे हुए व्यक्ति को देखा और एक मंक को देखा। इन चारों व्यक्तियों को देखकर उनतीस साल की उम्र में इन्होंने अपने घर को, अपने किंगडम को छोड़ दिया और नॉलेज को प्राप्त करने के लिए ये निकल पड़े। ये जो इंसिडेंट है घर छोड़ने वाला, इसको बोलते हैं महाभिनिष्क्रमण। बुद्धिस्ट लिटरेचर में इसको महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है, जब महात्मा बुद्ध ने अपना घर छोड़ दिया था। अब देखो, जो इनका घर छोड़ने के बाद इन्हों ये जो है ना कुछ सालों तक तपस्वी रहे, फिर ये आलर कालम नाम के तपस्वी से जाकर मिले ताकि ये नॉलेज प्राप्त कर सके, लेकिन वहां पर भी जाकर ये सेटिस्फाइड नहीं हो पाए। इसके बाद देखो जो इसके बाद ये क्या गए, ये ना राजगृहा, रुद्राक, रामपुता के ब्राह्मण आचार्यास के पास गए, वहां पर उनसे नॉलेज को प्राप्त करने, लेकिन वहां पर जाने के बाद भी इनको नॉलेज अच्छी खासी प्राप्त नहीं हुई। फिर इसके बाद ये उरुवेला के फॉरेस्ट में, उरुवेला के फॉरेस्ट में इन, ये ये थे और इनके इनके साथ इनके पांच अलग साथी थे। इन छह के छह जिन्होंने उरुवेला फॉरेस्ट निरंजना रिवर के बैंक पर तपस्या की, लेकिन उनके जो ये पांच कंपेनियन थे ये सेटिस्फाइड नहीं हुए, इसी वजह से इन्होंने वो वहां से इनको छोड़ के चले गए और फिर भी ये डिस्ट्रैक्ट नहीं हुए। इसके बाद इन्होंने पाँच मतलब वहां पर बैठकर पीपल वृक्ष के नीचे इन्होंने मेडिटेशन करना शुरू किया। सात दिन की मेडिटेशन करने के बाद इन्होंने सेल्फ रियलाइज रियलाइजेशन किया। कब किया रियलाइजेशन? फुल मून वाले दिन पर, वैशाख मंथ के फुल मून वाले दिन पर इन्होंने सेल्फ रियलाइजेशन किया सात दिन के मेडिटेशन करने के बाद। और जब से ही इसको बुद्ध के नाम से जाना जाता है। और जिस ट्री के नीचे बैठकर इन्होंने नॉलेज को प्राप्त किया उस ट्री को बोधि ट्री मानते हैं, मतलब बुद्ध बुद्ध तो उनको कहने लगे और जिस ट्री के नीचे बैठे इसको बोधि ट्री, और उसी प्लेस को बोध गया के नाम से जाना जाता है बिहार में। और ये जो पूरा इवेंट है इनका, इस इवेंट को बोलते हैं सामबोधि।
महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दो बंजारास को दिया था, जिसका नाम था तपासु और मालिक। और इनके दो बंजारास के साथ इन्होंने सात अलग साथी को भी उपदेश दिया था। कहाँ पर दिया था उपदेश? इन्होंने सारनाथ में उपदेश दिया था महात्मा बुद्ध ने दो बंजारास को और पाँच अलग साथी को। और जो ये इवेंट था इसको बोलते हैं धर्म चक्र, और हम कह सकते हैं व्हील ऑफ रिलीजन। इसको व्हील ऑफ रिलीजन भी बोलते हैं या धर्म चक्र भी बोलते हैं बुद्धिस्ट टेक्स्ट में। अब देखो 45 साल तक इन्होंने शिक्षा दी लोगों को और 80 साल की उम्र में ये इन्होंने अपनी बॉडी को छोड़ दिया, इनकी मृत्यु हो गई। कहाँ पर हुई उनकी मृत्यु? कुशीनगर, नियर गोरखपुर के आसपास कुशीनगर में 483 बीसी में इनकी मृत्यु हो गई। और इस इवेंट को बोलते हैं महापरिनिर्वाणा। तो हम कह सकते हैं जो इसमें इनकी लाइफ में जो है, एक महात्मा बुद्ध की जो लाइफ है इसमें तीन इवेंट आते हैं। एक तो आता है धर्म चक्र, दूसरा आता है इनका महापरिनिर्वाणा और एक इनका आता है महाभिनिष्क्रमण। ये तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है। फिर अब आते हैं हम गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध जो, जो फाउंडर थे, उनकी, उन्होंने फॉलोवर, उनके फॉलोअर्स दो पार्ट में डिवाइड थे। एक तो वो जो मॉन्क्स थे, दूसरे वो जो वर्शिपर्स थे। जो ये थे ये एक सिंपल जिंदगी जीते हैं, जिंदगी तो ये भी जीते हैं सिंपल ही, लेकिन ये जो है ये बुद्धिस्ट फिलोसफी को प्रोपोगेट करते हैं, ये बुद्धिस्ट फिलोसफी को फॉलो ही करते हैं सिर्फ। अब देखो महावीर स्वामी की तरह ही महात्मा बुद्ध भी ह्यूमैनिटी, मानवता का प्रीचर था। और इन्होंने लोगों को जो लोग सफ़र सफरिंग्स करते हैं, जो कि पीड़ा से मतलब पीड़ा होती है जिन लोगों को, उनको आज़ाद करवाने के बारे में इन्होंने बताया और साथ में इन्होंने उनको मुक्ति कैसे प्राप्त करें ये भी बताया। अब जो हमारे इसके बाद आता है जो चार नोबल ट्रुथ हैं। कौन कौन से चार नोबल ट्रुथ? एक है सफरिंग, दूसरा है कॉज ऑफ सफरिंग, कारण क्या होता है पीड़ा और दुखों का, तीसरा है हम इसको हटा कैसे सकते हैं सफरिंग को, चौथा है हम इसको रिमूव कैसे करें। देखो birth and death, union and separation, profit and loss. Profit होना, लॉस होना, यूनियन होना, यूनाइट होना और सेपरेट होना, बर्थ होना और डेथ होना, ये जो हमारी छह चीजें हैं ये सारी की सारी पीड़ा ही देते हैं संसार में। अब इनको हटाया कैसे जा सकता है? हम जो है पीड़ा है, जो हमारी सफरिंग्स है, इनका कारण क्या होता है? कारण होता है हमारी डिजायर्स। हमारी डिजायर्स इतनी बड़ी होती हैं, इतनी सारी होती है कि बस हमें पीड़ा ही होती है कि हाँ कि मेरे पास ये है, उसके पास ये है, मेरे पास वो क्यों नहीं है। तो हमारी डिजायर्स ही होती है जो हमारे कारण होती है हमारी पीड़ाओं का। अब देखो इन पीड़ाओं को कब कैसे कर सकते हैं हम इसको, मतलब कि इसको ख़त्म एंड कैसे करें? सिंपल सी बात है, जो हम डिज़ायर सोचते हैं उन डिज़ायर्स पर कंट्रोल करना ही हमारी कंट्रोल ऑफ डिज़ायर्स पर कंट्रोल करना ही हम इसको एंड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। अब वेज, ऐसे क्या वेज वेज हैं जो हम सफरिंग्स को रिमूव कर सकते हैं, हटा सकते हैं?
देखो, जो हमारे सोरो होते हैं, दुख होते हैं, दुख के, दुखों के ऊपर विजय ही प्राप्त कर लेना, उसको बोलते अस्त मार्ग। तो दुखों के ऊपर विजय प्राप्त करने से ही हम अपने सोरो पीड़ाओं को हटा सकते हैं। अब तीसरा आता है अस्त मार्ग। अस्त मार्ग देखो, गौतम बुद्ध ने बोला है कि जो हमारे डिजायर्स होती हैं, डिजायर्स को हटाया जा सकता है, एक तो निर्वाण लेकर, दूसरा मुक्ति प्राप्त कर कर। तो एक व्यक्ति को अपनी जिंदगी में इन आठ रास्तों को फॉलो करना चाहिए। वो क्या है? पहला है राइट अंडरस्टैंडिंग, दूसरा है राइट थॉट, तीसरा है राइट स्पीच, चौथा है राइट एक्शन, पांचवा है राइट लाइवलीहुड, छठा है राइट एफर्ट्स, सातवां है राइट माइंडफुलनेस और आठवां है राइट कंसंट्रेशन। तो इन्होंने, गौतम बुद्ध ने बोला है कि ये आठ रास्तों को हम फॉलो कर कर एक मैन जो है अच्छी ज़िंदगी जी सकता है। फिर हमारा फोर्थ आता है ten ethical practices of Gautam Buddha की जो दस एथिकल प्रैक्टिसेस है, कौन कौन सी है वो? पहला है नॉन वायलेंस, दूसरा है ट्रुथ, तीसरा है हमें खुशबू वाले सब्सटेंसेस को यूज़ नहीं करना चाहिए, चौथा है हमें अपने जो बेड, सॉफ्ट बेड है उसको छोड़ना चाहिए, पांचवा है चोरी नहीं करना चाहिए किसी, छठा है अटैच नहीं होना चाहिए, सातवां है नॉलेज को प्राप्त करना, आठवां है हमें ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहिए, नौवां है डांस सिंगिंग वगैरह को छोड़ना और दसवां है लस्ट और वेल्थ को छोड़ना। इसके बाद जो पांचवा है वो है हमारा हीनयान और महायान। देखो, जो सेकंड बुद्धिस्ट असेंबली हुई थी, उस असेंबली के बाद बुद्धिज्म को दो पार्ट में डिवाइड किया, हीनयान और महायान। ये वो व्यक्ति थे जो ये बोलते थे कि जो एक बार रूल्स बन चुके हैं, रूल्स रेगुलेशन बन चुके हैं, वो दोबारा कभी चेंज नहीं हो सकते। ये वो थे कि टाइम के साथ साथ चेंजेस होने चाहिए, ये चेंज नहीं चाहते थे, ये चेंज चाहते थे। और ये टीचिंग्स ऑफ बुद्ध, बुद्ध की टीचिंग्स को फॉलो करते हैं, लेकिन ये बुद्ध को ही अपना भगवान मानकर उसकी पूजा करते हैं। इसके बाद देखो हमारे मतलब जो वर्ल्ड है, वर्ल्ड में बुद्धिज्म का प्रोपोगेशन कैसे हुआ, जो डेवलपमेंट थी बुद्धिस्ट फिलोसफी की वो सिक्स्थ सेंचुरी बीसी से ही शुरू हुई, जब से जन्म हुआ था गौतम बुद्ध का, जब से ही ये शुरू हुई है बुद्धिज्म की डेवलपमेंट, और ये अशोका के टाइम तक ही चलती रही है। अब जो को अशोका, कनिष्क, हर्षवर्धन ने भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले किया है रोल डेवलपमेंट में। अब देखो जो बुद्धिस्ट फिलोसफी को स्प्रेड करने के लिए अशोका ने 84,000 स्टूपास बनवाए और पिलर्स और इंस्क्रिप्शंस के मदद से बुद्धिस्ट फिलोसफी को स्प्रेड किया। अब देखो बुद्धिस्ट फिलोसफी कहाँ कहाँ पर स्प्रेड है, फैली हुई है। इंडिया में, चाइना में, जापान में, थाईलैंड में, श्रीलंका में, अफगानिस्तान में, सिंगापुर में और वेस्टर्न कंट्रीज ऑफ एशिया में, एशिया की वेस्टर्न कंट्रीज में भी ये फैली हुई है।
अब जो बुद्धिस्ट फिलोसफी है हमारे इंडिया में वो लुप्त हो रही है, एक्सटिंक्ट हो रही है, थोड़ी इतनी नहीं मानते हैं, कम हो रही है। क्यों हो रही है? दो रीजंस की वजह से हो रही है। पहला तो कारण है इंटरनल कॉज, दूसरा कारण है एक्सटर्नल कॉज। इंटरनल कॉजेज वो है क्योंकि हमारे इंडिया में वैदिक फिलोसफी को ज़्यादा मानते हैं, तो इस वजह से, और हम, हम जो वेदास है उसमें भी वैदिक फिलोसफी के बारे में ही बताया गया, तो इस वजह से हम वैदिक फिलोसफी को मानते हैं, ना कि बुद्धिज्म को। और बहुत सारे किंग्स ने भी किसके ऊपर फोकस किया था? वैदिक फिलोसफी पर बहुत फोकस किया, इस वजह से वैदिक फिलोसफी को ही माना जाता है। एक्सटर्नल कॉजेज वो है जब आक्रमण हुए थे, आक्रमण होना शुरू हो गए थे इंडिया के ऊपर, जैसे कि हुन्स ने, मंगल्स ने, मोहम्मद बिन कासिम ने, मोहम्मद गजनवी ने, मोहम्मद गोरी ने सेंट्रल एशिया से हमारे ऊपर जो आक्रमण किए थे, तो इस वजह से इंटरनल एक्सटर्नल कॉजेज की वजह से हमारे इंडिया में बुद्धिज्म फिलोसफी जो है लुप्त हो चुकी है, लुप्त हो रही है, इतनी नहीं है मान्यता। अब देखो बुद्धिस्ट फिलोसफी से क्या गोल है। बुद्धिस्ट फिलोसफी का ही नहीं, जितनी भी हम फिलोसफीज पढ़ेंगे या पढ़ी है हमने, सब ही सब फिलोसफी का एक गोल है, मेन गोल है सेल्वेशन, मुक्ति को प्राप्त करना सभी फिलोसफीज का मेन गोल है। महात्मा बुद्ध ने बोला है जो हम मोक्ष को कैसे प्राप्त करेंगे, जब हम अपने डिजायर्स को खत्म कर देंगे तभी हमें मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। और एक व्यक्ति जो है अच्छी जिंदगी जी सकता है, कैसे जी सकता है वो अच्छी जिंदगी? जब वो आठ रास्तों को फॉलो करेगा। तो इस, इस बुद्धिज्म फिलोसफी में इतना ही था। और इसके बाद जो तीन फिलोसफीज और रहती है उसकी भी मैं वीडियो बनाऊंगी। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक जरूर करें और थैंक यू.